नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है एम डी टू रीडर publication. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे HARYANAJE लगे हुए हैं जो विभिन्न डिपार्टमेंट के अंदर उनको लेकर। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, HARYANA कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जेई की भर्ती पूरी कर ली गई, उनकी ज्वाइनिंग करा दी गई है। चाहे मैं इलेक्ट्रिकल की बात करूं, मैकेनिकल की बात करूं या सिविल की बात करूं और साथ ही साथ हॉर्टिकल्चर की। तो दोस्तों, विभिन्न डिपार्टमेंट के अंदर HARYANA के अंदर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जेई लगे हुए थे। अब पक्की भर्ती होने के बाद जो है उनकी नौकरी खतरे में आ गई है, उनके हटाने के जो आदेश जारी कर दिए हैं। क्योंकि पहले ही उनसे ऐसा लिखवा लिया गया था जब उनको नौकरी दी गई थी कि भाई आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हैं, आप जब तक नौकरी पर बने रहेंगे जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट रहेगा या फिर जब तक पक्की भर्ती नहीं होती। तो फ्रेंड, जो ऑर्डर और आदेश जारी हुए इस वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे। कॉन्ट्रैक्चुअल जेई की मैं बात कर रहा हूँ इस वीडियो में, उसी के बारे में बात करेंगे। जो भाई पहली बार चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए, ये लेटर जारी हुआ है from additional chief secretary to government of Haryana urban local bodies department Chandigarh. उन्होंने ऑल the commissioner को भेजा है, municipal corporation Faridabad, Gurugram, Panchkula, Ambala, Yamunanagar, Sonipat, Rohtak and Hisar. तो termination of service contract with outsourced man power engaged against the sanction post of junior engineer on account of posting of regular junior engineer in the municipalities. In reference to the subject cited above, it has been It has come to the notice that various municipal authorities have engaged contractual outsourcing manpower against the sanctioned post of junior engineer in their respective municipalities. Such engagement is made as a stop-gap arrangement for a specific contractual period or till the regular appointment is made, whichever is earlier. ठीक है। Uh, however, sometime when the municipal authorities tries to terminate their services agreement, the contractual manpower have approaches या approached before the Honorable Punjab Haryana High Court or any other court of law wherein the Honorable Court in some of the case had granted interim relief to the said contractual manpower. Now, on the basis of the recommendation of the Haryana Staff Selection Commission, this department had forwarded the list of newly selected candidate for issuing appointment letter to these candidate at your end being appointed authority. You are hereby directed to initiate the action to terminate the service contract uh, contract of all such outsourced junior engineer who are working against these sanction post where regular appointee is going to join. तो फ्रेंड, यहाँ पर ये बताया गया कि पहले भी इनको हटाने के लिए कई बार प्रयास किया गया, लेकिन हाई कोर्ट में चले जाते थे या किसी और कानून का हवाला देते हुए ये अपनी नौकरी बचा जाते थे। लेकिन जिस हिसाब से अभी HARYANA कर्मचारी चयन आयोग ने रिकमेंडेशन लिस्ट भेजी है, पक्की भर्ती कर ली गई है, तो अब सभी डिपार्टमेंट को ये आदेश जारी कर दिए गए कि इन कॉन्ट्रैक्चुअल जेई को हटा दिया जाए। ये थोड़ा सा बुरी खबर है उनके लिए। मैं तो चाहता कि उनका भी रोज़गार बना रहता और ये जो नए सेलेक्ट हुए इनकी भी ज्वाइनिंग हो जाती, लेकिन ये जो कि इन नए पदों पर ये लगे हुए थे तो इनको डिपार्टमेंट को हटाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, ये एक अपडेट आ रही थी जो आप तक पहुंचाना अति आवश्यक था। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।